हेलो नमस्कार साथियों, मैं Ashish kumar आपके अपने प्यारे से YouTube channel Sunrise coaching centre में आप सभी लोग का हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, आज आप लोगों के बीच में मैं फिर से ट्रांसफ़र रिलेटेड एक नया वीडियो लेके आया हूं, क्योंकि बहुत सारे व्यूवर का हमारे पास कमेंट और पर्सनल नंबर पे कॉल करके पूछा जा रहा था कि सर, जब हमने म्यूचुअल या ऑन रिक्वेस्ट फाइल जो लगाया है वो सुपरवाइज़र के आईडी में नहीं दिखा रहा है, तो ऐसा क्यों होता है? तो साथियों, ये परेशानी सबकी लोगों के पास है। बहुत सारे लोगों को ये परेशानियां का सामना करना पड़ रहा है कि ये फॉर्म submit करते हैं लेकिन सुपरवाइज़र के आईडी में वो फॉर्म नहीं दिखता है। तो साथियों, मैंने सोचा कि इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दिया जाए, तो मैं आज वही वीडियो के ऊपर आज विस्तार रूप से चर्चा करूंगा कि आखिर ऐसा होता क्यों है। तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहेंगे और वीडियो को स्किप बिल्कुल ना करें, नहीं तो कुछ समझ में नहीं आएगा। और साथियों, अभी तक आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कर लेके लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें, ताकि नए नए जितने सारे वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहले जाए। तो साथियों, जैसा कि आपको पता है कि मैं आज से दो चार दिन पहले मैं mutual HRMS से म्यूचुअल एप्लीकेशन को submit करने के लिए बताया था और उससे पहले HRMS से ऑन रिक्वेस्ट एप्लीकेशन को कैसे submit किया जाता है वो भी मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूं। अगर आप अभी तक हमारे वो सभी वीडियो को नहीं देखे हैं तो प्लीज़ जाके प्लेलिस्ट में, रेलवे संबंधी जो प्लेलिस्ट है उसमें जाके आप सर्च करके वीडियो को देख सकते हैं, या तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक दे दूंगा। तो चलिए साथियों, मैं अब काम की बातों पे आता हूँ, मुद्दा पे आता हूँ कि आखिर ऐसा क्यों होता है। तो साथियों, जैसा कि आपको पता है कि पहले जो भी ऑन रिक्वेस्ट था और म्यूचुअल फाइल था वो ऑफलाइन भरे जाते थे, लेकिन जो अगस्त पंद्रह अगस्त से रेलवे ने HRMS में, जिसमें पहले पास पीटीओ बनाया जाता था और सर्विस रिकॉर्ड देखा जाता था, उसी में अब रेलवे ने पेपरलेस करने के लिए HRMS के द्वारा ट्रांसफ़र का सुविधा दिया था, जिससे क्या होगा कि ट्रांसफ़र जल्दी होगा और समय का बचत होगा। लेकिन साथियों, ये जो सुपरवाइज़र के आईडी में आपका ट्रांसफ़र फॉर्म नहीं दिखने का सबसे बड़ा कारण ये है कि जो भी पुराने फाइल लगे हुए थे, मतलब जो भी ट्रांसफ़र फॉर्म जो ऑफलाइन भरे हुए थे 15 अगस्त से पहले जो भी लोग लगाए हुए थे, तो रेलवे ने सभी जोन, सभी जोन और सभी डिवीज़नों को लिए वो रिकॉर्ड मांगा था कि जो पहले एप्लीकेशन लगाए हैं और जो नए भरेंगे उनको उसके नीचे होना चाहिए। लेकिन ये जो उसका ब्यौरा मांगा था तो बहुत सारे रेलवे, बहुत सारे जोन, बहुत सारे डिवीज़न ने, कुछ लोगों ने डाटा को रेलवे को HRMS को दिया है और कुछ लोग ऐसे हैं जो अभी तक नहीं जमा किए हैं, जिसके कारण उसका डिटेल वेरीफाई वो HRMS नहीं कर पा रहा है। क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि HRMS जो एक लॉन्च हुआ है वो अपने आप में खुद ही नया है और उसमें बहुत सारे कमियां हैं जिसको अभी सुधारना है। हम खुद सीआरएस से बात किए हैं HRMS में, तो वो खुद बताए हैं कि इसका कारण है कि बहुत सारे जो डिटेल हैं वो अभी अपलोड करना है, सिस्टम में अपलोड करना है। उसके बाद हम सभी का जो फॉर्म है उसको उसके आईडी पे ट्रांसफ़र कर देंगे। तो साथियों, आपको किसी तरह का परेशानी का सामना नहीं करना पड़े, इसको देखते हुए लगातार रेलवे जो HRMS की साइट है उस पर दिन रात काम कर रही है और उम्मीद करता हूं कि जैसा रेलवे के द्वारा बताया गया है कि कुछ 10 से 15 दिनों के अंदर में ये जैसे ही सारा रिकॉर्ड सभी रेलवे के सुपरवाइज़र और जोन submit करा देते हैं, तो जैसे ही हम उसे सिस्टम में HRMS के सिस्टम में अपलोड कर देंगे, उसके बाद आपका म्यूचुअल जो भी ट्रांसफ़र का फाइल है आपके सुपरवाइज़र के आईडी में दिखने लगेगा। तो साथियों, जो भी इस बात से परेशान थे वो परेशान ना होएं और कृपया धैर्य रखें, क्योंकि आपका ट्रांसफ़र होना तय है, हो के रहेगा। लेकिन अभी कुछ दिन इंतज़ार कीजिए। आप फॉर्म अगर submit कर दिए हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ही वो डेवलप होता है सिस्टम, आपको आपकी प्रायोरिटी जो है, प्राथमिकता है, वो आपको उसी टाइम का मिल जाएगा। जिस डेट में आप प्रायोरिटी लगाए हैं, अपनी लगाए हैं, उसी का सीनियरिटी आपको मिल जाएगा। तो इसके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो काम था कि आपने फॉर्म को submit कर देना अपने सुपरवाइज़र के आईडी पे, submit हो गया है, कर दिए हैं, अच्छी बात है। लेकिन जो अब आगे का काम बचा हुआ है वो HRMS और रेलवे का करना बाकी है। तो साथियों, किसी तरह का आपके मन में अब शंका नहीं होना चाहिए, आप परेशान नहीं होइए और प्रेम से ड्यूटी कीजिए, आपका ट्रांसफ़र होगा। और सब जो फाइल है, सारे फाइल आपको सीनियरिटी बेसिस अपलोड किया जाएगा और उसको आप देख सकते हैं। तो साथियों, यही जानकारी था कि सुपरवाइज़र के आईडी में ट्रांसफ़र फॉर्म नहीं दिखने का कारण, यही एक बड़ा कारण था जिसे कि कुछ दिनों में जल्द ही रेलवे समाधान कर देगा और आपका प्रोसेस फिर से आगे हो जाएगा। तो साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप और अपने परिवार के साथ खुश रहें और आराम से ड्यूटी करें। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने का कोशिश करें और अपने जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल सके और उनको भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। और किसी तरह का मन में क्वेश्चन रह जाए, किसी तरह का सवाल रह जाए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब तत्पर देने के लिए तैयार रहूँगा। उसके बाद भी अगर आपको पर्सनल किसी तरह से बात करना है तो आप मेरा मोबाइल नंबर या व्हाट्सएप नंबर नोट कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर है seven nine seven nine seven three three seven zero eight, seven nine seven nine seven three three seven zero eight, Ashish kumar. तो साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक आप मस्त रहिए, खुश रहिए और अच्छे से ड्यूटी कीजिए। धन्यवाद साथियों।